हलो भाई दोस्तों बुदर्गों कैसे है आप आपका एक बड़ फिर से स्वागत है आपके इस चैनल इशाक फिसरिस पे तो आज हम आए हैं सिली गुरी तो हम अभी इस जगह पे है उस जगह का नाम है गुल्मा भीव पॉइंट इसको गुल्मा पिकनिक पॉइंट भी पोला जाता है और सामने यहां अंतिम संस्कार का भी काम होता है इस तरफ के साइट में जो सुखा हुआ जगह आप देख रहे हैं यह है महानंदा नदी का जाने का रास्ता अभी तो पानी एकडम है नहीं आप देख सकते हैं पूरा जो भंजर रमीन बना हुआ है तो आप देख स पथर उठाने का काम जो है जोडो सोडो से चल रहा है ठीए आप देख सकते हैं यहां पे थोड़ा बहुत अलग काईतक पथर देख सकते मिश्यआ के चुले से खासरों कि यही से आप पहार का भी नजा़ा थोड़ा बहुत देख सकते हैं और वहाँ पे जो है अंतिन संस्कार का काम होता है अभी तो ये बंद है देख सकते हैं यहाँ पुरा जगा है वो पिकनिक स्पोट है इस जगा के बारे में और भी थोड़ा जानकारी लेते है और आपको भी देते है तो बने रही है हमारे इस वीडियो के साथ ये जो जगा है यहाँ पे पिकनिक करना मना है नगे है अभी एक्तर्यकkin आडा है वने शब निरीत Kollege पाटें पाटें सबतीकी करें़ शब्द है भी थोड़ी कुझे थो धया है भी जगाना में पाटें पाटें से अव्डमिन है वगी है आज का जो पिकनिक का मेनू है वो है रोटी और जिकेन गुल्मा ब्यूपॉइंट सिलीगुरी मेन टाउन से कुछ 6-7 किलोमेटर दूर है रास्ते में आते वक्त आपको एक बोध मंदिर देखने को मिलेगा कहा जाता है वही पे गोतम बुध धैन लगाया करते थे ये गुल्मा ब्यूपॉइंट बरसात के टाइम पे और भी ज्यादा खुबसूरत लगता है जंगल पहार के साथ आपको नदी का व्यूपॉइंट भी बहुत अच्छा लगेगा देखने को उस पर एक जगा है जहाँ पे एक छोटा सा रस्ता बना हुआ है उस जगे को एलिफेंट क्रोसिंग बोला जाता है जब इस नदी में पानी होगा तब आपको उस जंगल के पार से हाती और उसका पूरा फैमिली देखने को मिल सकता है तो सिली गूरी से चौंपा सारी की तरफ आना परेगा आपको इस जगा को विजिट करने के लिए दोनों तरफ का ही रस्ता बहुत अच्छा है तो हमारा जो ये पिकनिक है वो अभी खतम होता है और अभी हम जा रहे है घर तो कुछ 7-8 बजे का ट्रेन है जो आज हम पकरेंगे सिली गूरी से मालना तक तो ये एक छोटा सा अपडेट था सिली गूरी गुलमा वीव पॉइंट का नौर्थ में और कुछ जगव में हम घुमेंगे और दिखाएंगे आपको वहां का फुल नजारा तो बने रहे हमारे इस चैनल के साथ इस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट सेक्षन में बोलिए कैसा लगा आपको ये वीडियो तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई दोस्तों